सब्सक्राइब ने हो असा जो ऑफिशल यूट्यूब चैनल सिंटीवी स्टी कुकिंग शो आई वधी कब डेट लाए बेल आइकन के क्लिक करें असलाम ने पुर्नाजरीन माहे शफ़े सल्तान डी सूपया कुकिंग शो मीदा सब खरीया सहूंदा तमाम बैतिन रेसिपी अज भी खणी आयों आए फर्माइश भी हुई के वेजिटेबल ठाइन से खारे होता है कतासा ठाइन प्या पालक भरी मिर्च या नी मिर्च भरा पा अजिए एक तमाम बैतिन रेसिपी आयो माँ थाइसागो तक घर्मी नी तक है एक एंडियान रेसिपी माता है अंकल चयों के तसला चिकन चाहूंदा या डाडी बार्बी क्यों स्ट्याली चिकन ठांदी है लेकिन जी जी का कोटिं थिंदिया हो मक्षन खा अमसाले वारी ड अजिए पुछोंचे कॉल करें पुछी सगोता अनेक्स असान सगर एंए जूसर ब्लेंडर चॉपर हैंड बीटर एंड मिक्सर माइक्रोवेफ ओवन वगएरा अविलेबला वटी सगोता आज की जम रेसिपी बना रेसिपी बना रेसिपी बहुत ही मज़िदार इंडिया मे बनती है यहां पाकिस्तान में बिकुल नहीं बनी है लेकिन यह रेसिपी आप बनाएंगे तो आपको बिकुल डिफरेंट लगेगी बार्बी क्यू चिकन होगा लेकिन इसकी जो कोटिंग होगी उपर से इसके उपर जो दाला जाएगा क्रीमी टेक्सचर में और उसके साथ इसके उपर बटर की कोटिंग होगी बहुतिफरेंट सी रेसिपी आपको बहुत मज़ी की लगेगी पूरी पराटे के साथ, चपाती के साथ, नॉर्मल पराटे के साथ, रोटी के साथ, चावल के साथ आप खा सकते हैं दावत के लिए स्पे isol रेसिपी कोई छोटा बड़ा तो आप बना सकती हैं, बहुत ही जबर्स यूनिक रेसिपी यह पहले भी मैंने एक दो साल पहले बनाई थी दुबारा रिपीट कर रहा हूं क्योंके नियूर वेवर्स भी आते रहते हैं तो उनके लिए पी जबर्सी रेसिपी सर्दियों में भी खा सकते हैं, क्योंके पालक 12 महीने मौझूद होती है क्यों है क्यों होते है तो सबसे पहले हम् क्या क्या करें जब हीए मिन्याशं करते है, क्यों değiक नियूरे सदाने ऊटने क्या है । प्लेटर ले ले gelecekड ख्लादने एक फोले नियूई ठीकन की बच्न की कि नियूनिते है भी नंजने क्या थिप एक नमाल कंत्सम। को त्के वे अप्रश्चाब जिए उन्हें रहा है अब क्या रहा है लुग उन्हें भी इसके बीज़ आप प्रोग्रम लेकिन अब क्या रहा है आप केबल वाले से आप बात करें अपने केबल अपरेटर से कोई वही पर इसू होगा क्योंकि लाइफ तो जा रहा यहां से ना तो तो अब क्यों भी तो खुद भी याद नहीं है क्या में ना में तुरही किमा बनाए था टुरही किमा बनाए था और अग्यु दाल ना ना चेपनायों ना तुरही किमा और ना डिक्सेल बनाइमेज स्टुंध और खुर्मेरेची चाहते हैं जरते हैं थे पालक नफमेदे मर्चों से खुटだけ चाहते हो… अवर सब्सक्राइ पानी गोज़ गल जाए Sunshine पर आपनी पानी हूं पीतना टालने बीगेवाना पदू सावल इस बीगेवे चावल लेनी फिर शरॉक्त के 4त पानी होना चाहिए पहले चावल डालेगा फिर पानी इतना अधाजे से डालने लेवल में के एक इंच उपर आजाए तेज आच पर बॉइलिंग आने तेज पर पानी अधे पर ड्राइब लगेगा फिर दम पर लगा दे तो पैसर भाई चावल अगे उपलेगा नहीं नहीं यह बीगे वे होने चाहिए 15-20 प्रेज चाहिए ब्रेट अपने नवडी बनाई और रसमलाई जो भर बर तेज जी यह था तुम्हें दालेंगे तो इस तरह को प्र चाहिए नहीं रहा है आप देखे उसका मैंने बहुत ज्यादा नहीं रखना था इतना रखना है वो अधन अधना नहीं के वो फ्लोटिंग कर रही है ठीक है यह थैंक्यू अपना ख्याल रखे रहा है थैंक्यू लाहाफज अच्छा यहां पर इसका बनाएंगे मसाला तसला चिकन की ठीक है तसला चिकन लाडी जबस तसला बनाने का तरीका अभी हम मैरिनेशन कर रहे है इसके यह नहीं प्रहए हम लमट्य हो थैंडिया अधनील रही है तो आपन नहीं कैल अछने देटी नहीं पीथी है। artistic trip तो उस मिलेगे तकर थैके घंदवी पानील दूल करें शुपनी शहां है ऋंक द्ढशाटन के नहीं पूँद है इसकorg और नहीं सृकों तो मैं जनील उना थ यहां पर तीन खाना के चं़र हमें काड़ा लिया हेँ कर्ट पानी निक्लावा अब इसमें का मिलाना है इसके अंदर हमने में मत्साले उसमें की इसमें माल मिलाने कि रिक क tamat एक किल चिंद किर लाल मिलानी गार पर ऑर शना कं Εक चाय का चंब व्साल मंध मिलाने पिसी वी लाल मिरच एक चाय का चम्मच नमक एक चाय का चम्मच चाट मसाला डेड़ चाय का चम्मच कुटी वी लाल मिरच एक चाय का चम्मच जीरा भुना कुटावा डेड़ चाय का चम्मच 65 रएक्ट चाह काईल USDA करमसाला पॉटर 10 चाहे का चमच Junior आदा चाही पॉटर 21 चाहे का चमच हल्दी पॉटर एक चाय का चमच कश्मीरी लाल मिर्च या अदेगी लाल मिर्च इससे कलर बहुत अच्छा था कर यह नहीं तो इसके बगार भी बन जाता है पिर आपने यलो फूट कलर और और इंज फूट कलर क्वार्टर टी स्पून या हाफ टी स्पून से थोड़ा कम इस अद्ध चाय कम चो या अदेगी लाल मिलें अब इसमे क्या डालेंगे इसमें अधरा डालेंगे अ अद्रक लहसन और हरी मिरच का पेस्ट, एक खाने का चमच अद्रक लहसन और एक खाने का चमच अद्रक लहसन और एक खाने का चमच अद्रक लहसन और हरी मिरच का पेस्ट, एक खाने का चमच अद्रक लहसन और हरी मिरच का पेस्ट, एक खाने का चमच अद्रक लहसन और हरी म लितव पारी पीसे चाहब आखे चरावी जाहने, पीसे लेक का घ exist अब दालें लामन जऊस लामनाला डा जोस लामना योडार दद कósवा नालें जोसके जाने के छामने के चाह्मिट, बहुत जदालें, sort and four table spoon lemon juice पैस शरक व्हां कहा है लमन का जूस इसमेना चार खाने के चमच साहर में in sasuly तेका पोहिन म्सालिक के मिखम उद्ञ ओँ लिण कर चिकन के लगांनों सी चिकन के लगाएंन का प० आ रख हम दो बखाट्री कलाक कलाक में भी थी विंदी लेकिन लेक पीस यह को टाइम वधीक बठन दो और लेक पीस है जो ज्यादा टाइम लेता है अदर वाइस चिकन की जो बोटियां होती ना नॉर्मल वो जल्दी हो जाती है अब चार खाने के चमच लेमन का जूस चला गया इसके अदर और इसका हम बनाइंगे एक पेस्ट यह सारा मिक्स करेंगे दभी में पानी नहीं होना चाहिए ठीक है खोश्क होना चाहिए अब का यह सारा मसाला आपने मिक्स करना है इस तरह क्षेसा तरी मिक्स करें हानि मुटि हैं लग पीस को अपने हलिग अलका कट लगा दे ना इस तरह हलका सा अपने कट लगाने भूत ज्यादा नहीं तीक कि एक कट लगारें भू ज्यादा तीन तीन कट लगाएंगी तो फिर छिकन खुल जाती हो ज़्दा हड़ी से लग जगी एक कट लगाने का मकसद होगा कि हड़ी अंदर जब बलड नहीं रह जाए वह पिल्कुर अच्छा सा मेरिने हो जाए बाकी चिकन के सारे नॉर्मल कटिंग में पीस आपने समय डाल देने एक किलो चिकन है हमारे पास अच्छा नहीं अच्छा सो ही गटापन बाकी मेरिने यह सिर्ण गजाए राध टेकन के नहीं रहित mother does अब इसमें जालें दो खाने के चमच कुकिंग ओयल आखिर मिक्स करें एक और यह दो तेबिल स्पून कुकिंग ओयल से מאरी में यहां में अच्छी तरह अच्छी तरह चिकन के अदर करें, चब हां जारीक अच्छी करें, ऑना कुछ थो कंदा चंगी हां लोसे में आरे, तको यहां रज़ाई, सभ्रोधvious हां गलाव में यहां नहीं एक तरह शायुद करांगी है फिर इसको आपने कवर करके रखना है कम असकम एक घंटा नीते दो से तीन घंटे आप रख सकती है इसको ताकि अच्छा सा फ्लेवर बने अब एस उजल प्रोग्राम का टाइम हमार लिमिटेट होता है 50-55 मिनिट तो मैं इसको डाइरेक्ट अब फ्राइब करूंगा ठीक है जी कहती है यप ठीक है कुछ कहाना चाहेँगी जी कुछ फो में ने चाया होएं पर मरे बने ते बने मृंएं जाले किवा मैनेक्स ट्weeg बनाउने पार्माई क्टर शीक तना ओंगा मेरे up मेरे का लिए जा वालव Walaikum आजब वाळेकूम असलाम, बेटा क्या हाले हैं और क्या नाम है आपका? मेरा नम पुम्हात थाहार है, मेरा खाल दिल्टी ठीक है, क्या अपर्माईश करनी है है? युट्रोणी चेटपटा मिक्रोणी चेटपटा मिक्रोणी, क्या एज है आपकी? हाँ? अगल एक अगलस, में एक समा से शॅण ए किपो अपल सब्सक्यांब की ना खाल, जर्ण शोल हो जो है टाल वो सुग्जा एक घड़ कि cumpl सेड़ है, यहां पर ऑफ़ गरम किया है कितना ओफ यह लेना है बहुत ज्यादा नहीं ज्यादा नहीं चाथ चेबिल स्पून चाम्चा ओल्ड़ कायो वधीगना ठीक है चेट टेबिल स्पून ओफ लिया और वी चिकन के पीसिर्स जो है इस आरे आपने आपने अश्टर है अपने अपन मैं तो कर लूँगा इसको बैंस आप लोग से कच्ची ना रहे जाएगी नहीं कच्ची लेकर फिर आपने इतियात करना है ठीक है चार खाने के चमच कुपिंग ओयल डालना है ज्यादा नहीं यह नवकर दीप फ्राइ हो जाए है चिकन के पीसेस डाल भी है सारे मुर्गीजा और दीपा चाहे पागल थे 건ाट फाए है क笑ीender और गला संवेडमेदार है तो काका थे आपने बुट होैट है पार स millionaire मासाली आइ पेड़ जा रूद थाफिप कर द्यान के टीग कि तो साराई तो करने ठीक लिषद आप पर पढ़ने तो कि व हम इस सारा रहें तरो करें वह मोइसटर बनें और我們的 चिकन अधर बिर्णगाइं जब पानी जो बेंड़ा नीज बातyani है करने रहां मिलता जाएंड प्लता जानें केका पुर्टाइन केकाएं प्लताएंगे Helena मठा लगल वि Pragri Ramak मठा लगल और मुटल जाया नासी अपने मसाला बाद को जाएँ गरा हमारे यहां आपने करना के मठा है report कर साथ हां, मेढ कर साल do को कर साथ, यह कर दो covered बानी किया खुछे थार छोओ र STEP मीडियम तू लगजस की अपचाड करें और अब हम हम आप क्या आह है इसका बनाना है सॉस ये तो बारबी कु भी करेंगे इसपैंदनाे के लिए अची त्राऊ है यह पर चाहिए आप पार स्टेंड राग झाले घर्ल राखिए और राग्ण धनाखिए भार्ष थैंडे यह वैसे यह नहीर है वैसे जो झालिए भी आप डाद देखें यह गिए ए वापना पीज़ भीज़ यह बनाना यदोर चाहिए पर बार्ष बहुझ रिड़ ए जाने ह बाकि भी ग्रेल होजे तहीं मत्था रखन ज़ला होजे लगा कोई भी ग्रेल आजिए ज़ली तहीं मत्था कैसा गोता है अब इसका जो एक सॉस बनेगा ना इसके ओपर जो डलेगा वो बनाते हैं उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए बहुत इजी चिकन है और बहुत ही मज़ कप इसमें डाल दिया इसके बाद साबित लाल मिरच गोल वाली डालेंगे तीन डेड़ कप सावा धाना आई फूर दोनो साफ करे विजन दो लॉंगी मिर्च ट्रे खनी वर्जो थूम जी गणियों ही ते चार का पंज लहसन के जवे चार से पांच चार से पांच लहसन के मिर्च डालेंगे काला नमक है यहाँ पराफ ती स्पून से कम थोड़ा सा काला नमक यह नॉम लहन है नॉरर्ब साफेज जीरह रग चाय का चमझ सफेज जीरह थोडा सा काला नमक ओदो से वाटर तीस्पून से तोड़ा जयादा T agreements Wow घृक है यह चीजे मिलाने के बाद यह थन्दा सेंची कि अजय को अजय को इसके बाद हमने क्या करना है एक बॉल लेना है दही लेनी है दही पानी इसको लेनी खुष्क करें शॉटे के पिर अजय करेंगे सोस में हाथ रोक रोगा हुँ बिरेक के रोकर ऐπαा कटे में रर्डार के रर्डाइम नियुक्त नियुक्त आपके आएप अजय के ठालने वेल्कम अजय को राज्या विद्वेश का एक शुले अजय चुले C प्रचजी को पाने निकला ना वहा हम ने जा ने किया करना है कि रिखने है जितना चिकन टेंडर हो जाएगी बाकी पिर लुझे प्राइग पर गरेंगे ठीक है बाकी हम इसको ग्रिल करेंगे इस तरह आपने चिकन की भुटियों का हलका हुमाते जाने इसका जो नीचे मसाला लग रहा है न यह आपने इसके साथ कोट करते जाना इस तरह ठोड़ा सा इसको घृणते रहें चिकन को हलके हासे दोटी या टोटे भी न और इसको अभी खुश करना आपने अब हमने क्या करना जब तक यह ड्राइ होगा इसको कबर करते हैं ताकि अंदर इसमें ड्राय होत फ्रेश क्रीम डाल दी आधा कप और 1 कप दही इसको आप करेंगे बीट एक कप दही या एक कब से ठोड़ी कम भी दहीो तो चल जाएंगी और आधा कप आपने डालना है फ्रेश क्रीम इसको अची तरह आपने बीट करणा है जानी तरह इनके फेटन दो, यह सॉस बनेगा चिकन के उपर डलता है, वह डिफरेंट सी रेसिपी है और बहुत ही मज़ेदार है, एक कप दही और आधा कप अपने फ्रेश क्रिम लेना, अब यह जो चटनी है यह हमने इसमें डालनी है, सारी ना डालें थोड़ी बचा दीज अब नमक वगएरा सब चटनी में था जीरे का फ्लेवर था यह बन गई ठीक है, है सॉस तेयार थी विए, थोड़ी जेका बच्ची है और रखी चाँ जो बच गई उसको आपने संभाल के रख देना है, अब कोईले को हमने करना है, इसमें स्मोक, कोईल सेपरेट हो गया, स्मेल रख देतें बार्बी क्यू का इसमेल देनी हमने, बार्बी क्यू जी खोशबू हमने द्यानी है, तक इतने अचा चाहन खनासई, कोईलों खंए हमने रख नासी, कोईला आगी हसके अदर, इसके ऑपर आपने हलका सा ऐस वाइल डाल देना है, एफ दो ट्रॉप और य नहीं नहीं पर टोर आपक्स से रहे हैंग मुज़ा पटो बिर वार दना टॉम्हाँ तरह से तरह जो नुझै बंद करना हैं आपने होल वी परथे कोल आपने विफ़ सब्सक्रांफ upstairsप हर शोल के प्तल करें तरहा हैं कोईले को पानी डाल के आपने बुझा देना है क्योंकि किचन कैबनेट्स और होते हैं तो अग लगने का भी खत्रा होता अब यह जो हमारी हो गई है चिकन इसमें टेंडर ठीक है अब इसका एक एक पीस उठाएंगे ताइम नहीं आपने ठंडा करके रखना है ठीक है यह हमन स्लम लेकूम काॉर कोन ते रखना इस्का यह हैता है कोन इक रखना मैं बिल्कुन घिक ताफ से बापंगे हुँ मैं इसकर के चैप्ति के हैं आप ठीक है जिए आपका प्रग्राम भाष्यॉ कोई ळकल शिक्रियाय पढ़ बoc्ए खरूज कोई बहुत बगार पमाइशे रह नहें कि नहीं और ढर जडते हैं So I am उनितने मुझा हुए रहे झाल को है तो है आम की आजाए ती नमकीन मतन की? नमकीन मतन की स्टीक है मैं नोट कर लेंगा है इन शालल आपको जल बनादेंगी है अपना खीया को साहा कि अ को अपना आग मैं कि अपना है अपना खीया त्रहा है हुज एक कराएं नहीं, अभर को मिनां आहिए ठाप सबादाएं बीटी आपड़ कि में भूकता कैसे ज़ान है बोटी कच्ची भी ना हो और जो मसाला है इसके उपर जाएगा ठीक है इस तरह बोटियों को अपने कलर देना है और पल्टाते जाना है भले एक एक दो दू बोटियां रखती जाएं बड़ा जबर बिबकुल बार्बी क्यू क्यों के कोईले का स्मोक हमने दे दिया अब ही द आपने ठंडा करके करने में पस टाइम नहीं है तो मैं डारेक्ट आपको दिखा रहा हूँ आपने बोटियों उतारनी है ठंडी करनी है इसके बाद आपने इनको ग्रेल करना है लग पीसिस को भी इस तरह घुमाते जाएं अगर आपको लग रहा है तेज है चूला तो आप कि हम बश्तकGood की बार्वडकते इसे टाइशे करें में लग dal 얼ू रहा है कि बार्लय कीमे म्हांच करके आप का तो अरिजिनल रेसीपे लग अपने पारेक्टी बूतिए ऌगे ठाजला श के एमाने जाएं एक है तरह आपने ठाटनी है असलाम लीकुम ऑलेकि मैं Buy Americans को कारेग कर दिके वानेकावे 좋़ करें किके मेंस्ता मीद चाहिक जा है को आप आप देखा कर देखा है rasa ise mिया चाहिक बात कर दाज़ जाए है यह जा चाहिक कर दो कि यह काल तुझा कि यही थ टयाट नंबर में आपट होगी है लेकर देखा कि अट कर दो तरह लाइन ट्रॉप हो जाती है और टी वी का वॉल्यूम अब बढ़ा था तो मेरपानी करकर टीवी का वॉल्यूम बन कर दिया ठीक है अच्छा मैंने जर्दे का इसमें नहीं डाला है ठीक है बहुत से लोग डालते हैं बहुत से लोग नहीं डालते तो मैंने नेचरल कलर में रखा इसको अभी बोटियां बहुत इत्याद से जलनी नहीं चाहिए इस तरह इस पर लेखें बार पी क्यों जो जो अचन खपे जल जाएंगे इस सारी चिकन आपने इस तरह करते जाना है बड़े तिक्के बनाने की ज़वत नहीं है चोटे पीस क्या होता है कि जल्दी बन जाते यह एक किलो चिकन थी अगर आपने ज्यादा करनी है तो आप ज्यादा कर सकते अब इसका इसका यह जो मसाला बच्छा है कि आप अरे बनान ऐग में देए जाड़ा स्टील जो ताला में सर्फ आप जृष ताले इस जिन कि यह जुँ आ रोड़एन रेसिपी लेकिन है वह पे धहां है रेस्टरृն्ट है इंडिया में तो वहें था कि रज़ए नहीं हुआँ तो नहीं हमाने प्लард पांश पीन इ यह परफेक्ट है रेसिपी के क्वांटिटी इस चिपकन असंजी तियार थी वही तो इसको हटा के रखेंगे ऐसी जगापे के इसको महफूज हो जागा ठीक है फिर ठंडी हो जाएगी तो इसको वाश कर ली जागा चूले को बाद में ब्रीक में साफ करवा देंगे अब हमन लेनी है और भगार वाला जो पैन होता है न इसमें यह फ्राइंक पैन में आपने 100 गराम बटर डालना है 100 गराम मखण जी टिककी भी बिंदी यह मैल्ट होगा मखण ठीकी यह जरूर जाएगा इसमें 100 गराम यह तक में हाफ कप बन जाएगा यह गरम गरम मखण इसके पर जाएगा इसको हमने किस्तार सर्फ करना है वैसे तो तसले में होता है लेकिन अब तसला हमारे पास है नहीं तो मैंने क्या किया है दिश ली छाब शुली अब भी आएगा आषिष्ट है शज एडिया तो बाद के दोड़ जाएगा अब्याएगा वैद शौण एक है डिः उड़ा कि ए तरफ करी दाएगा जाएगा जाएगा थіч यह कं़लो पुलारां जाएगा अब क्क्गर दिश भी नहीं चारे तकWe'll सुझ जया अच्छी तरह मेल्ट हो जाए गरम गरम मक्षन जाएगा और यह जो इसका मसाले वाला सॉस है यह उतारना इस तरह बड़ा मज़िका होते ही जला जला सा होता है थोड़ा बहुत ज्यादा जलना नहीं चाहिए इस तरह कर लोकाना चाहिए यह अपने सारा उठाया है और यह इ लाड़ी जबरस आहे रसीपी ब्रेक जो टाइम मोधाी चुड़ा छिअ इसका मैसाले अपने इसके उंपर डालना है बटर अपने गरम मक्षन आपने लेना और यह इसके उपर इसके उन्दादा खाल सीचा जआ शरे शरे करने के बाद खाया है रिख करने के बाद अबद फाइन जूलियन कटिंग कीवी, थोड़ी सी एक दो खाने के चमच, और आखिर में हम डालेंगे हरा धनिया, थोड़ा सा लाइस्ट में, यह होगी यह तसला चिकन तसला, यानि स्टील के थाल में इस तरह सर्व होती है, हे रैसिपी हाँ हाँ, हे रैसिपी हिनी तरीके सा हरी मिर्च पालक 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 हरी मिर्च अम बनाएंगे ब्रेक के बाद यह रैसिपी पूरी हमारी कम्प्लीट होगी है, लेते हैं कि शौर प्रेंगे, वेल्कम बेक नाजी, ब्रीक तरहने का परीताय, सामुजे का तसला चिकन ठाही तारीसी सगोताय, कितनी जबरदस इसक करके रोटी से, चावल से, इसके ओपर सौस पर क्रीम है, दही है, और हरा मसाला है, ठीक है, उसके साथ बिगलावा बटर भी है, और इसका अपना मसाला था भी डालावा यह आप जरू ट्राइक है, बहुत बहुत ही मज़दार है, कल सुबह नौ बज़े भी रिपीट चले इसको सब्सक्राइब करें, सारी रिपीज मिल जाती है, जिनके लाइट का इशू है, जिनके कैबल का इशू है, तो उनके लिए भी फैसिलिटी है, बहुत एज़े के आप यूट्यूब पर देखें, मेरा नमबर भी मेरा रोज़ाना रिपीट कराता हूँ, 0314267 531, मेरा वाटसप नमबर है, उस पे आप मेसिज या वाइस मेसिज करें, बहुत सारी बहने करती है, आज भी बहुत सारी बहनों के मैसिज आए थे, उनके खीर का मसला था, किसी ने ब्रेड बनाई थी, तो मुझे पिक्चर्स भी भेज़ी हैं, तो मुझे खुशी होती ही जब आप अज भी मिर्चे जब देए, जो जो जब दाए जब आप लगाएं थाप लगाता थापस तरफाल बदे नहीं पर आप लिए उनको कट लगाना है, इनकी दंडियां जो यह नहीं काटनी और चम्मच के उल्टा साइड अपने निकाल ने इस आपने बीज निकाल डेने, तो तोड़ने के बाद यह प्रोसेस करना है सावा मिर्च खाया अठाका दाधत परिकॉल वतूता असलाम लेकुम असलाम लेकुम यासमी जावेद आटकरी में कराची से कैसी है यासमी जावेद आप ठीक हैं अल्लाद शुकर रभाई आप कहते हैं वालम लेलाद आपकी हम अज आप क्या बना रहे हैं अक मिर्चा वाल अड़ होखर रही है इस पर नवी क्या बनाए यह लाए टसला चिकन बड़ी जबरदस बार्बी को स्टाई नहीं थोड़ी से रची पर रिपीट करने तो बड़ी महरबानी एक थोड़ी से रची पर रहीं मैं कोशिश करोंगा नहीं तो 9 बजे रची पर रची किया क्योंकि रही है। जीरा भुना कोटावा जाएगा दो चाय के चमच, लाल मिरच पॉटर एक चाय का चमच, काला नमक आधा चाय का चमच, चाट मसाला दो चाय के चमच, और दो से तीन चाय का चमच, धनिया पॉटर दो टेबल स्पून भरके डालना है, उसी से भी मिक्स्चर अच्छा बनेगा पिसी लाल में चेक चाय का चमच बुदा जीरा भुना, 2 चाय के चमच, Aल दी पॉड़र, कुटी वी, लाल में चेक च मच, आलए नमक काली नमक से फ्लेवर अच्छा आथ है तो हाफ तीस्पूँन से कम जाएगा क्योंकि चाठ मासाले में नमक होता है चाट मसाल हम डालेंगे दो से तीन चाय के चमच और धनिया पॉडर तीन खाने के चमच कर लें ठीक है पीठल गाड़ा में छिक चाय जो चमचो अच्छो जीरो भुनियल कुट्यल ताहिजा मत्हां सेके कुटे पॉडर करें विजंदो बचाय जा चमचा अधिचाय जो चमचो कारो लून या नॉमल लून अधिचाय जा चमचे का घट कुटेल गाड़ा में छिक चाय जो चमचो चाट मसालो बचाय जा चमचा आई धाना पिठल ट्रेक हैंड जा चमचा ठीक है सब शेयों हिंजे अंदर मिक्स करें चंदो यह सारे चीजें डाल दी इसके बाद हम इसमें या तो सफेज सिर्का डालें थोड़ा सा नॉमल वाला या फिर विनिगर डालें ठीक है और सारी लेमन जूस डालें गाड़ा सा पेस बनेगा हलका सा बहुत पतला नहीं होना चाह काम अठका डर मिर्चा जिले ख़ल एक Lalग कि आथे राम पना द्रेल धान दित्साहिं मग हम इससे था चिले बनाएंगेर आपलक मिर्च एख राम रेम लिए इसके लिए हमने में पकतीला या कड़ा यह रिए दीसमें हम डालेंगे में कुकिंग उयल हाफ कुप से थोड़ा कभी प्यासचान चाहिती है या चुर्फ प्यास शाबट नजर नहीं दोओ ठीक लिए प्यास इस आपने क्या करना है कि दूज कर लें जूसर ब्लेंडर में दाल दें चाहने के चमच कोकिंग ओएल गरम किया इसमें इसमें एक प्यास लिया बढ़ा या तो चोटे प्यास या जो नज़े बें ब्लंड करें दें, ब्ल्ञ दे एक फ्रा आपेशे कर करें अफेर सब्सक्या दालें, क Kings क्ड़ी पत्ते हैं, कड़ी पत्ते हैं यह यह भी यह अँनल जाया है, 53 शही तो देी cm ऑनेल काइश छो टाएंū, क厉क सुद् diri चुंद्य कंग पत्ते हैं, 15 मुरुप यक प्यास का पेस्ट, एक कप तमातर का पेस्ट, या दो प्यास मिटियम, तीन तमातर यही आ विक कंडासी, जल्दी भरे चारी चाणी है पर साल्दी और जल्दी भरते heraus इस तरह की रैसिपी भीफ, मटन, चिकन, मचली तरह रखें तरही हुआ रखें तरह की रहते हैं जब जब एक राइश में उपने पालग इस तरह की बना सकते हैं आपने पालक को अची तरह दोना है, कटिंग करके उसके बाद आपने एक कप पानी के साथ यह पालक करना है ठीक है यह पालक हमारे पास है तीन पाव पालक ले ले लें आदा किलो में भी कर सकती है एक किलो में कर सकती है नहीं पालक की डंडीयां अपने हटा के पालक को दो के एक कप पानी के साथ आपने बॉाइल करना है और जब पानी खुशक हो जाएगा पालक को ठंडा करके आपने ग्राइंड कर लेना है पालक जाएगी या विल्कुल फाइन घोटा लगा लगा लिए घोटे ने पालक को कर सकती है लाइट का इस नहीं है तो भी घोटके भी कर सकती है अब यहां प्याज हमारा हो रहा है गोल्डन फ्राय कड़ी पता था तो मैंने डाल दिया अब जब इसमें खुश्बू आने लगी तो यहां पर एक खाने का चमच लैसन और एक खाने का चमच अद्रग का पेस्ट मिला के तीन खाने का चमच जाएगा और इस तरह नहीं है तो tutorial तो कामच अद्रग करे अधाने का कड़ी पता ता प्ट्ट केस्ट और अजम नहीं है तो ना डाल के वहां तेजपन जाल एक ट्रेएगे कुष्भू यह तो नहीं है तो नहीं तृमस पताई जब आप देखेंगे कि प्यास का कलर चेंज होने लगा है तो हम इसमें टमाटर का पैस्ट रेट करें असलाम लेकूम टमाटर का पैस्ट भी चंदासी ठीक है तो प्यास को बहुत ज्यादा ब्राउन नी करना है लाइस का गुल्डन कलर आगिया अधर कलैसन हरी मिर्च की खुश्भा आगई तो रहां पे हो गई हूगी तो इसके साथ ही हमने क्या करना है टमाटर डाल देने तामाटरो का पैस्ट डाले उसको आपने करना है अची तरह तरह ब्राई स्णू टमाटरो को ताकि पानी खुश्क होज़ें यहां पर तेखें त सावा मिर्च जेका मसालो माठायो ही मां बहरा ही चड़िवा अच्छी वापिस भर्जी हाने हिन मिर्चन के साँ फ्राइ कना अब जो हरी मिर्चे हमारी है इनको हम करेंगे फ्राइब दूसी तरफ रखते हैं फ्राइंग पैन ठीक है कावर रखिएगा फ्राइंग पैन का चार खाने के चमच ओएल टालेंगे ताके मिर्चो को हमने करना है शेलो फ्राइब बस चार खाने चार चमचा हीते ओएल खायो अब गरम थियो चलो हलको कजो चूला हलका करेंगे ओएल गरम करके और यह हरी मिर्चे इनका जो मुह है ने कट वाला या आपने उपर की तव मिर्चो का जो कट वाला हिस्सा है वह उपर रखें ताके मसाला जले ना नीजी गिर ऑफ इस तरह आपने इनको उपर रखना मसालों को कट वारो जैको इससे हो है नहीं मत्य रख थे जो हिकड़े पास अब फ्राय थे और वने कूब इन प्रेपास रेक्षा चार खाने चार तीन से चार खाने के चमच आइल है इससे ज्यादा आपने नहीं लगाना ओए ठीक है अब चोला ओन करते हैं और इसको करते हैं कावर 2-3 मिनट के बाद इसका साइड चेंज करेंगे यह मिर्चे हमने इस तरह फ्राय करनी है यहां पर टमाटर हमारे फ्राय हो रहे हैं यह मसाले डालए डालें नमक आधा चाइक थाएक डाणा पीठल 1 चाहा चमक फोंच शो लून आधा चाईजो चमक recurvy दाना पीठल 1 चाहा चमक खात का एं लून अधा चायजो चमकूáay तेब मसाला विजी चलिया, इसको भूनेंगे मसाले को टमाटो के साथ, अब इसमें जाएगी दो से तीन खाने के चमच दालेंगे दाही, मसाली की भूनाई करें, बड़ा जबर सा टेक्स्चर आएगा, दो से तीन टेबिल स्पून दाही चला गया, ज्यादा दाही नहीं डा अब भूनाई कर रहा हूँ, भूनाई करने के बाद आपने क्या करना है जो पालक हमने बॉइल करके रखी थी यह सारी इसके अंदर एट कर दी है, और इसको भूनेंगे और कवर करेंगे दस मिनट के लिए ताके पालक का कच्छा पन खतम हो जाए उस दुरान हम लेते हैं अब बेग के बाद आके रेसिपी कंटीनिए करते हैं वेलकम एक नाजमीं बरीक तवने का परी तान सामु जी के मिर्चाइन हिंकेमा पल्टाएंबर तीके मिर्चों को आइस्टा आपने पल्टाने ताकि इसका जो मसाला था वो भी नहीं निकला और मिर्चों का अब बी च कर दिया यहां पर पालक मेने जो थी इसमें डाल के भूनी थी थोड़ा कवर कर दिया था इसको अब अच्छी तरह आपने भूनाई करनी है ठीक है इस तरह देखें किती जबरस लगए और जब यह पतीले कर जब धकन पकड़ते हैं इसको इस तरह उपर पकड़ा करें इसम अइस मिल्हत आम तरह के लिए सब्सक्शाएज कर माउच समय को हैं इताइंचता क्वर्च के अच्छ तरह पालक में दैना है और उसके बार पाँच मिनट और पकने देंगे पालक को इसके बाद को निकाल तर यह तलé way hardymetra उपर से आप रखेंगी बहुत ही इनीक बहुत कवर में इसलिए किया हुआ है क्योंकि कपड़ों पर चहिंटे आरे होते हैं तो बहुत ज्यादा इतियात से हाथ भी जलते हैं पालक जब हम इसलिए बॉयल करके डालते हैं तो इसलिए आपको कोई और चीज इसमें एक्स्ट्रा नहीं जाएगी सारे मसाले हमने डाल के भून चार मिंट हिंके अन्या मजीद पच्रण देंदा से जड़े तेयार थे हिंदी पो इनके जड़े तांख कड़न दो खाएं दो तब तमाम बहत्रे इन महीं जो चुलो बंद के चलिए हो चाकरण दें जो ऑल इलाई गरम तो तो इसलिए मैंने चूला बंद कर दिया था वरन चूला बंद कर दें ताकि मिर्चों पर ही लगा रहेगा पकता रहेगा खुश्बू आती रहेगी ज़रू कीजिएगा एक चाय कर चम्मच सफेज जीरा आपने मिर्चों पर डाल देना है चूला मैंने बंद कर दिया बंद कर दिया है पालक हमारी रड़ी हो गई है इसको म पर देखे जानाना है तमाम बैतरीन असांजी अजो की रैसिपी जिकाही तियार थी हो यह इस अफ़ेज चावलों के साथ भी बहुत अबरस लगेगी और नान रोटी के साथ भी बहुत अबरस लगेगी इस तरह आपने पालक को निकाल देना है डिश में निकाले अगर इस अब यह हरी मिरच उठाई इसमें जीरा भी है उपर लगावाई हरी मिरच उठाए अपने इसके लगाए अपने इस तरह रखना है पालक हरी मिरच तमाम पहत्रेन पहत्रे रेसिपी आसांजी इसको जबूर ट्राइ किजएगा बहुत ही मज़े कि आपको युनिक सी रिश बनाना सखाई हäre पालक खृमरच की कल हम बना रहें फेश की बिर्यानी फरम、ाइश थी दो-तन्दफ आई थी तो अब सीजन भी आ गया है फेश हम बनाते जाले DAVID फेश की में एक रेसिपी बना रहा हूँ ठीक हर वीक एक रesipi ब ह्रसिपी बिना रहाए बना रहा हु तो कल ह मच्छी जी बिर्यानी ठाइंदासी, मिस्ना के जो तमाम बहतरीन हम दो प्रोग्राम कलवारो और साथ ही एक मीठा कोई बनाएंगे ठीक है अब यह जो जीरे वाला ओयल है इसको आप सेपरेट करके रगदें इसमें आप फिर मिर्चें तलें सालन में डाल दें इसको आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं ठीक है बिलकुल बैतरीन हमारी रेसिपी होगी यह कंप्रीट वाला खरी मिर्च और उसके साथ क्या बनाया है तसला चिकन ठीक है यह बार्बीक्यू स्टाइल की बटर जरूर डालना है मक्षन जरूर ए सो ग्राम आ कची रह जाती है थोड़ा सा हरा धनिया उपर से गार्निश करेंगे कुश्बू होद अच्छी आती है और कोई चीज जालने की जोती है क्योंकि हरी मिर्चे इतनी जबरदस चेट पटी है इसके साथ पालक जब आप खाएंगी ना इसमें हरी मिर्च साथ सत मसल के पिर आप नौ बज़े सुबा रिपीट चलेगा ठीक है कुकिंग विद फैसल हमारा यूट्यूब चैनल है वहाँ पे आप सब्सक्राइब करें चाकि सर्च करें रेस्पी थाउजन प्लस वहाँ पे एपिसोड हमारे मौजूद है चार से पांच लाइफ करते हूं साथ आट बए तक नौ बे तक अप्लोड जाता है प्रोग्राम क्योंकि लाइट का इशू है कैबल का इशू है तो आपको यह इजी है दूसरा ऑप्शन है 03142675311 मेरा परसनल वाटसप नंबर है 03142675311 इस पर मैसेज करें या वोइस मैसेज करें बहुत सी बच्चियां करती है बहने करती है मैसेज की रप्लाइब मैं आज भी जैसे खीर का था खीर बना रही थी कोई प्रॉब्लम हो गई थी तो मैंने फॉरान को वाइस मैसेज किया उनने बना के पर पर्फिक्ट बना के मुझे पता दिया इस तरह आपको कोई हल्प चाहिए हो तो 03142675311 पे आप वाइस मैसेज क कर सकती मेरा वाट्स अपनमबर है इंशालला कलम बनाएंगे फेश बिर्यानी उसके साथ एक मीठा बनाएंगे अपना बहुत सा खर रखिए का दो में तरखेगा है सुबाने नाए बचे रिपीट अलंदो सेंद टीवे एच्टी कुकिंग शो या कुकिंग विद वैसल कि खरी अवाजानी उसके साथ पर राभ लमाथे विहासम告 कुकिंग विद फैसल तमाम एपिसोड इसो हारे HD कॉलिटी में विजित कायो असान्यों यूट्यूब चैनल सिन्टीवी HD कुकिंग शो